अन्वमा सीरेल में जहाँ एक तरफ पाकी अपने प्यार अदिक पर अटूड विश्वास करती है, वहीं अदिक अपने फायदे के लिए पाकी का इस्तेमाल कर रहा है। जिसने पाकी को अपने प्यार के जाल में यू फसाया है कि अधिक जो कहता है पाकी को वही सही लगता है और तो और अधिक के कहने पर ये पाकी ने अपने सारे रिष्टनाते तक तोड़ती हैं क्योंकि वो सिर्फ अधिक के भढ़काने में चुल रही है लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि अब तो पाकी को अधिक ने प्यार के साथ साथ छोटी अनु के खिलाब भी ऐसा बढ़का का रुखसाया है कि अब पाकी अनु से नफरत करने लगी है और अपनी मा अनु पमा की बुरी तरह खिचाई कर रही है पर वो क्यूं और आप कौन से नफर ड्रामा शो में क्रेट होने वाला है आज हम आपको इसलिके बारे में बताएंगे पर उससे पहले आप हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर करें जैसा कि हम जानते हैं कि अनु पमा अनुच का पाड़िया से दूसरी शादिकर अपने ससुराल तो चली गई है पर आज भी वो अपने तीनों बच्चों समर, पाकी और परिदोश की बहुत फिकर करती है इसी के साथ इन दिनों शो में चल रहें पाकी और इदिक के लव ड्रामे ने कपाड़े और शाप परिवार के विच दुश्मनी पैदा करती है क्योंकि विचारी पाकी को तो पता ही नहीं है कि अधिक उसके साथ विश्वास खात कर रहा है इसलिए वो अधिक के बढ़कावे में आकर अपनी पूरी फैमिली के खिलाफ हो गई है जो अधिक से इतना प्यार करती है कि अधिक जैसे पाकी को अपने इशारू पर नचवा रहा है पाकी वैसे ही नाच रही है जिसे सही और गलत में कोई भी फरक नहीं दिख रहा है ऐसे में अब अनुज अनुपरमा ने एक अनाथ बच्ची अनुग को भी गोद ले लिया है जिससे वो अपनी बेटी की तरह प्यार दे रही है और दोर अनुज ने अपना सब कुछ अनुग के नाम कर दिया है जिसे कपाडिया परिवार में बेटी का दरज़ा मिल रहा है बस ही बाद अधिक और उसकी बहन बरखा को हसम नहीं हो रही है इसलिए पाकी के वरोसे और प्यार का फायदा उठाकर अब अधिक पाकी को अनुग के खिलाब भड़काने वाला है और यह कहकर उपसाने वाला है कि अनुपमा तो पाकी सिर्फ प्यार ही नहीं करती वो तो सिर्फ अनुग से प्यार करती है और अपनी बेटी अनु के लिए अनुपमा कुछ भी कर सकती है ऐसी बाते केकर अधिक पाकी के कान बढ़ने वाला है जी हाँ इसके बाद आप शो में देखने वाले हैं कि पाकी अनुपमा पर आग बबूला होगी और उसकी परवलिश पर भी सवाल उठाएगी यहां तक कि पाकी यह भी कहतेगी कि अनुपमा से अब उसका कोई वास्ता नहीं है अनुपमा का जो भी कुछ है वो सिर्फ अनुँ ही है तो दोस्ताथ आप पाकी कभी अनुँ को अपनी बहन का दर्ज़ा देगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ यह से लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब परना ना भूलें